रूपनाइनपूर पूलिस ने दो चोरों को दबोचा सलानपूर थाने की रूपनाइनपूर पूलिस ने बीते सनिवार को रूपनाइनपूर रेल वेस्टिसन के समीफ चोरी के आरोप में दो चोरों को धर दबोचा पिछले कुछ दीनों में च्छत्र में हुई चोरीों में सामिल होने का संदेव है गिरप्तार आरोपियों के नाम महमेद केसर और महमेद गुलजार है दोनों आसनसोल के रेल पर आजाद बसती के रहने वाले है फुलिस सुत्रों के अनुसर दोनों के खिलाब करनपूर फाड़ी में पहले से इस चोरी के कई ममले दर्ज है और उन्हें जेल भी भेजा जा चुका है मिली जानकरी के मुताबिक पुलिस ने इनके पास से तांबे के बर्तन समेथ लोहा और लोहा काडने वाले ब्लेट भी बरामत किये है गिरपतर आरोपियों के सुमहों में चीना कोड़ी समेथ कई जगों के न वालिक बच्चे भी सामिल है जो पहले इलाका में बंद घरों की रेकी करते है और फिर रात में चोरी की बरदात को अंजम दे कर भाग जाते है रभी बर सुभा गिरबतर आरोपियों को आसंसल नया लाई के सुपूर्ट किया गया एबंग आगे की पुलिस जाच के लिए हिरासेत की एपिल की गई नया लाई ने आरोपियों को पाच दिनों की पुलिस हिरासेत पर भेज दिया राहूल तिवाडी A&M News और खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए A&M News बेल आइकन दबा कर रहिए सबसे आगे